आपके साथ मैं हूँ अभिषेक सत्यव्रतम और दिल्ली स्टूडियो से मेरे साथ है मेरी सहयोगी पूजा त्रिपाठी। बाजार में कमजोरी थमने का नाम नहीं ले रही है। आज लगातार छठे सत्र में बाजार में हम कमजोरी देख रहे हैं। हालाँकि छोटी सी राहत यह है कि निचले स्तरों से सुधार की आज कोशिश हमें शुरुआती घंटे में ही दिख रही है। आज बाजार जो है 16,850 तक फिसला, वहाँ से तकरीबन 80 अंकों के आसपास की रिकवरी आ गई है। लेकिन अभी भी तीनों के तीनों जो इंडेक्स है फ्रंटलाइन के, वहाँ पर हम कमजोरी का ही रुख देख रहे हैं। Sensex है डेढ़ सौ अंक नीचे और अगर हम Nifty बैंक की बात करें तो वहाँ पर कमजोरी ज्यादा है, ढाई सौ अंक के आसपास Nifty बैंक नीचे था, थोड़ा सा रिकवरी वहाँ पर इस वक्त 200 अंकों के आसपास की हम कमजोरी देख रहे हैं Nifty बैंक की बात करें तो। आज ग्लोबल मंदी की आशंका जिस तरह से गहराई है, मेटल शेयरों में कोहराम मचा हुआ है। हिंडाल्को, टाटा स्टील, JSW स्टील, ये है Nifty के टॉप लूजर और इंडेक्स भी सबसे ज्यादा आज पिटा हुआ है मेटल का। लेकिन दूसरी ओर अगर हम बात करें तो बीपीसीएल Nifty का टॉप गेनर, जिस तरह से कच्चे तेल का भाव पचहत्तर डॉलर के नीचे फिसला है, कहीं ना कहीं इन कंपनीज के लिए राहत है। और बीपीसीएल के साथ साथ हम देख रहे हैं कि एचपीसीएल और आईओसी के शेयर में भी आज तेजी हमें देखने को मिल रही है। कुछ खपत वाले शेयर भी चल रहे हैं, Titan, एचयूएल, नेस्ले, ये सारे के सारे शेयर आज Nifty के टॉप गेनर है और कहीं ना कहीं बाजार को थोड़ा सहारा देने का भी काम कर रहे हैं। और ऑटो Stocks में आज हम थोड़ी सी रिकवरी देख रहे हैं। बजाज ऑटो, आयशर, ये आज Nifty के टॉप गेनर्स में ये शेयर भी शामिल है। एशियन पेंट्स आज भी ऊपर है, एक परसेंट के आसपास की तेजी यहां पर। कल की जो बड़ी तेजी थी उसको और मजबूत करते हुए ये शेयर। लेकिन अभी भी अगर हम ब्रॉडर मार्केट की बात करें तो बाजार के पक्ष में नहीं है वो। 525 शेयर हैं हरे निशान में एनएसई पर और उसके मुकाबले करीब करीब 1500 शेयर हैं लाल निशानी के। हर एक बढ़ने वाले शेयर के मुकाबले हैं तीन गिरने वाले शेयर। लेकिन अगर हम स्मॉल कैप अगर और मिड कैप की बात करें तो वहां से भी राहत के संकेत नहीं है। ये दोनों इंडेक्स मिड कैप और स्मॉल कैप Nifty से ये ज्यादा कमजोर हैं, यानी बाजार का जो सेंटिमेंट है अभी भी वो वीक बना हुआ है। और अगर हम Nifty बैंक की बात करें तो आज 12 में से 9 शेयर गिरावट के साथ कारोबार कर रहे हैं। आप चूंकि आज वीकली एक्सपायरी भी है, आज गुरुवार का दिन है, कल आखिरी सत्र होगा इस हफ्ते का। सवाल यह है कि बाजार क्या स्थिरता के संकेत देगा, क्योंकि 17,000 का एक अहम सपोर्ट टूटा है बाजार के लिए, 16,800 पर नजर है, उसके आसपास तक हमने जाते हुए इंडेक्स को देखा भी, लेकिन अभी रिवर्सल के संकेत मिल नहीं रहे हैं। 100 अंक जरूर नीचे से रिकवर हुआ है, लेकिन क्या ये रिकवरी और बढ़ेगी, क्या हरे निशान में आने की कोशिश बाजार करेंगे? इसका जवाब लेंगे, अपने एक्सपर्ट्स को भी शो में शामिल करेंगे, लेकिन अपने दर्शकों को पहले सवाल पूछने का तरीका हम बता देते हैं। नौ एक छह सात तीन दो नौ एक शून्य आठ ये हमारा फोन नंबर, इस पर आप फोन कीजिए, एसएमएस कीजिए या फिर व्हाट्सएप करके भी अपने सवाल हम तक भेज सकते हैं। और सोशल मीडिया पर भी है ET Now Swadesh मौजूद, एट ET Now Swadesh पर आप तीनों मेजर प्लेटफॉर्म्स फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमारा ये है पता। और आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ हैं खास मेहमान प्रॉफिट मार्ट सिक्योरिटीज के अविनाश गोरक्षकर और तनिषा एकेडमी के नितिलेश पावस्कर। अविनाश जी और नितिलेश, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। अविनाश जी, शुरुआत आपसे करना चाहेंगे।
लगातार छह दिनों की कमजोरी और अविनाश जी दो चीजें चल रही हैं। एक तो जो बैंकिंग का जो क्राइसिस है जो कि एसडीवी बैंक से शुरू होकर हम देख रहे हैं कि अब क्रेडिट सुइस तक फैल गया है, तो थोड़ा सा ग्लोबल पैनिक का माहौल है बैंकिंग Stocks में। लेकिन दूसरी ओर जिस तरह से ब्याज दरें ऊपर बढ़ने की जो रफ्तार है उसके चलते कहीं ना कहीं एक ग्लोबल मंदी की भी आशंका है, क्योंकि डिमांड थोड़ा सा स्लो डाउन होने की आशंका जताई जा रही है। मेटल Stocks आज क्लियरली वो इंडिकेट कर भी रहे हैं। आप किस तरह से देख रहे हैं पूरे सिनेरियो को, और बाजार आपको लगता है कि अपने सपोर्ट लेवल्स के आसपास है, यहां से ज्यादा डिस्ट्रक्शन अब नहीं होना चाहिए, या फिर अभी चिंताएं बनी रहेंगी बाजार के लिए?
देखिए, मुझे पहली बात तो आपको बताना है कि कल जो क्रेडिट सुइस का मामला हो चुका है वो डेफिनेटली एक नेगेटिव you know concern है मार्केट के लिए, क्योंकि जब भी इमरजेंसी फंडिंग कोई भी बैंक को मिलती है तभी डेफिनेटली सिचुएशन you know बहुत प्रिकेरस होती है। इसका मेन रीज़न वही है कि जिस प्रकार से इंटरेस्ट रेट्स you know US में बढ़े हैं उसका इम्पैक्ट बॉन्ड यील्ड्स पे हो चुका है और काफ़ी बड़े बैंक्स यूएस में अभी भी बड़े एम टू एम लॉसेस पे बैठे हैं। तो जो आने वाला फेड का मीटिंग रहेगा अभिषेक, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। हमारे हिसाब से तो पहले तो जो 50 बेसिस पॉइंट हाइक की बातें चल रही थी, अभी तो बिल्कुल न्यूट्रल स्टैंड की बातें चल रही है। और इसके अलावा अगर you know Fed governor Powell साहब अगर इंटरेस्ट कट्स की बातें करते हैं और थोड़ा सा you know pause की बात करते हैं करीबन 6-8 महीने के लिए, तो ही मुझे लग रहा है कि एक बड़ी रैली आपको यूएस मार्केट्स में देखने को मिलेगी। और हम सारे इंडियन मार्केट्स में जो प्लेयर्स हैं वो बेसिकली यूएस मार्केट्स को ही गाइडिंग फोर्स लेके चल रहे हैं, क्योंकि पिछले 2 महीने से हम यूएस मार्केट्स को प्रॉपरली ट्रैक कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से 22 तारीख की मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। होपफुली अगर पॉजिटिव सरप्राइज आ गया, कमेंट्री डोविश रहेगी, तो आपको एक बहुत अच्छा यू टर्न और शॉर्ट कवरिंग रैली आपको मार्केट्स में देखने को मिलेगी, बहुत US as well as India में। रही बात मार्केट में सिचुएशन क्या है, मुझे लग रहा है कि देखिए अभी बाजार सत्रह हजार का लेवल तोड़ चुका है, अभी हम क्लोज टू 16,900 है। मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं अभी वैल्यू इमर्ज हो रही है, तो you know bottom कहाँ पे होगा वो कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी थोड़ा सा पैसा डिप्लॉय करना चाहिए क्योंकि वैल्यूएशंस बहुत अट्रैक्टिव बने हैं। आ, मुझे लग रहा है कि अच्छी क्वालिटी कंपनीज आपको अच्छे प्राइसेस पे मिल रही है, तो थोड़ा सा निवेश जरूर बनता है। आपके पास अगर 100 रुपया है तो करीबन 20-25 रुपया तो आपको अभी लगाना चाहिए, क्योंकि मार्केट किस प्रकार से you know और स्लाइड होगा वो कहना मुश्किल है। लेकिन इस टाइम पे अगर आप इस you know down side को अगर थोड़ा सा कैपिटलाइज करना चाहते हैं तो Portfolio बनाने का ये बेहतरीन मौका है। इंडिया बहुत स्ट्रांग इकोनॉमी है, ट्रेड डेफिसिट भी काफ़ी अच्छा रहेगा अगर क्रूड के कीमतें जैसे आप बता रहे थे कि काफ़ी you know नरम हो चुके हैं, तो मेरे ख्याल से इंडिया की इकोनॉमी वेल पोजिशनड है।
बैंकों के लिए भी कोई घबराहट की बात नहीं है, बट सेंटिमेंट नेगेटिव है, तो सेंटिमेंट नेगेटिव होने से फंडामेंटल्स बदलते नहीं है। तो डेफिनेटली इसको एक अपॉर्चुनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा निमलिंग तो आपको करना चाहिए, ताकि आ, कोई भी रिटेल इन्वेस्टर अभी अगर उतरता है तो मुझे लग रहा है कि जब बाउंस आएगा तभी अच्छी खासी risk reward not only medium term में बट Short Term में भी मिल सकते हैं। तो I would be a little contra you know buyer but selectively, और वो भी थोड़ा सा you know allocation अभी करूंगा और थोड़ा इंतजार करूंगा, अगर बाजार और गिरता है तो थोड़ी और एलोकेशन हम you know बढ़ाने की बात करेंगे।
हम्म ठीक है, तो सेंटिमेंट ज़रूर नेगेटिव है लेकिन फंडामेंटल स्ट्रांग है, तो इसे आप अपॉर्चुनिटी की तरह दे सकते हैं और अच्छे फंडामेंटल कंपनियों में ये खरीदारी करने का, एंट्री लेने का मार्केट में इस समय बेहतरीन मौका बाजार दे रहा है, तो आप इस पर सोचिए। और हम देख रहे हैं कि देखिए अब Sensex हरे निशान में आ चुका है, Nifty भी हरे निशान में आने की कोशिश कर रहा है और शानदार रिकवरी निचले स्तरों से बाजार में इस वक्त देखने को मिल रही है। चलिए मार्केट पर हमारी नज़र बनी रहेगी, वीकली एक्सपायरी का दिन भी है तो पूरा मोमेंट हम आपके सामने लाके रखते रहेंगे। लेकिन ऐसे में अगर आपके कुछ सवाल हैं तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हैं। सवाल पूछने का तरीका आपको बता ही दिया है, लगातार आपकी स्क्रीन पर फ्लैश भी होता रहेगा। और इस बीच पहले दर्शक भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, गुजरात से नटवर लाल जी ने संपर्क किया हमें। नमस्कार, आ, क्या सवाल है आपका, पूछिए।
मेरे पास दो, एक बीएसई का चालीस शेयर है, बीएसई का। हेलो,
जी जी, बीएसई का है और कोई भी स्टॉक है आपके पास?
सोनाटा सॉफ्टवेयर।
सोनाटा सॉफ्टवेयर, ये किस लेवल पर लिया है आपने?
मैंने सोनाटा लिया है साठ रुपया में, सौ हंड्रेड से लिया था, तैंतीस बोनस मिला एक्स्ट्रा।
अच्छा, चलिए मुबारक हो आपको, सोनाटा सॉफ्टवेयर में तो आ, अच्छा मुनाफा हो रहा है। एक एक करके राय दिलवा देते हैं। पहले तो बीएसई पर राय ले लेते हैं, यहाँ पर नुकसान काफी ज्यादा है। बीएसई इन्होंने एंट्री ली थी 700 पे और अब स्टॉक 400 के आसपास कारोबार कर रहा है। स्टॉक में भी हम लगातार गिरावट देख रहे हैं। पिछले छह महीने में स्टॉक में करीब 33 परसेंट की गिरावट देखने को मिल चुकी है। हालांकि नुकसान ज़्यादा बड़ा नहीं है लेकिन फिर भी इनका जो बाइंग लेवल था उससे काफ़ी नीचे आ चुका है ये स्टॉक। क्या करें यहाँ पर अविनाश, आप बताइए, बीएसई लिमिटेड में बने रहने की राय देंगे या फिर निकल जाएं?
नहीं, I think देखिए पूजा, इन्होंने थोड़ा सा ऊपरी लेवल पे बीएसई लिया है। बीएसई एक प्लेटफॉर्म बेस्ड बिजनेस है और मुझे लग रहा है कि देखिए बीएसई में काफी ट्रिगर्स है। एक तो एनएसई का आईपीओ है जो पॉसिबली अगले छः से बारह महीने में आने की पॉसिबिलिटी रहेगी। दूसरा, इनके पास काफ़ी ऐसे अच्छे एसेट्स हैं, जैसे कि इनका एक mutual fund, star mutual fund का प्लेटफॉर्म है, सीडीएसएल की होल्डिंग है। आ, मुझे लग रहा है कि अगर इनका नजरिया शॉर्ट टर्म है तो इसमें कोई बड़ी अपसाइड आएगी ऐसा लग नहीं रहा है, क्योंकि मार्केट्स वोलेटाइल होते हैं तो ऑब्वियसली you know exchanges के स्टॉक्स भी थोड़े अंडर परफॉर्म करेंगे। बट अगर इनका नजरिया डेढ़ दो साल का है तो मेरे ख्याल से इन्होंने 20 शेयर खरीदे हैं सात सौ रुपये में। मैं कहूँगा कि और थोड़े शेयर्स खरीद लीजिए, करंट प्राइस बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है from long term point of view, क्योंकि ये बिजनेस आने वाले सालों में बहुत अच्छी तरह से एक्सपांड होगा और जैसे जैसे मार्केट सेंटिमेंट इंप्रूव होगा आपको एक अच्छा you know risk reward का ट्रेड मिल सकता है। तो मैं कहूँगा कि थोड़ा सा और एवरेज करके यहाँ पे पोजीशंस होल्ड करिए, अपनी पोजीशन लॉस में मत काटिए। कंपनी अच्छी है आ, लेकिन थोड़ा सा एवरेज करना जरूरी है ताकि आपकी एवरेज कॉस्ट कम होती है तो आने वाले जो समय में आपको अच्छा रिस्क रिवॉर्ड मिलेगा।
ठीक है, थोड़ा धीरज रखना होगा बीएसई के शेयर को लेकर। अविनाश जी, क्या एक कंसर्न ये भी है क्योंकि एम्फी ने कल जो डेटा शेयर किया है, अब जो एसआईपी जो स्टॉपेज रेशियो है वो मल्टी मंथ्स के हाई पे है और हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं बाजार की जो नरमी है ट्रेडर्स को, निवेशकों को थोड़ा दूर कर देती है, लोग अपने एसआईपी अकाउंट्स बंद कर रहे हैं। क्या उसका भी असर थोड़ा सा नेगेटिवली हम देख सकते हैं बीएसई के शेयर पर?
देखिए, मुझे लग रहा है कि एसआईपी का कोई direct you know correlation BSE के शेयर पे नहीं है, लेकिन सेंटिमेंट खराब होता है जब एसआईपी लोग you know बंद कर देते हैं। uh, मेरे ख्याल से देखिए मार्केट सेंटिमेंट ओवरनाइट भी बदल सकता है अभिषेक, और ये बात तो हम सभी लोग जानते हैं कि मार्केट में आपको ऐसे समय पे अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स में निवेश करना है। uh, काफ़ी ऐसे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जो ऊपरी लेवल पे स्टॉक्स खरीदते हैं और बाद में फ्रस्ट्रेट होकर लॉस में निकलते हैं। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस और कन्विक्शन चाहिए। बिजनेस अगर अच्छा है, अगर बिजनेस मॉडल अच्छा है तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली आपको आने वाले समय में पैसा बनेगा। तो आ, मुझे नहीं लगता है कि इससे कोई आ, चिंता की बात है। I think SIP का जो रोड मैप है इंडिया में वो बहुत तगड़ा है, इसमें कोई बड़ी रुकावट तो आएगी नहीं, बट हाँ there will be some day months where थोड़ा बहुत अंडर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। तो आई थिंक लॉन्ग टर्म के लिए ऐसी बिजनेसेस को आपको पकड़ना चाहिए। टाइम फ्रेम थोड़ा लंबा रखिए, क्योंकि देखिए 2023 एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग ईयर रहेगा, आसानी से पैसे नहीं बनेंगे। तो आपको थोड़ा सा टाइम और पेशेंस और कन्विक्शन you know डाल के लंबी अवधि के लिए ही इन्वेस्ट करना चाहिए।
ठीक है, अविनाश जी ने बहुत एक अच्छी बात कही कि ओवरनाइट बाजार के सेंटिमेंट बदल जाते हैं, लेकिन यहाँ ओवर मिनट बाजार के सेंटिमेंट बदलते हुए दिख रहे हैं। और इस वक्त अगर आप देखेंगे तो Nifty, Sensex, Nifty बैंक अभी सिर्फ 5-10 मिनट पहले सारे के सारे ये तीनों इंडेक्स लाल निशान में थे, लेकिन अभी हरे निशान में लौट आए हैं और रिकवरी बहुत शानदार है। Sensex में लोअर लेवल से करीब 600 अंकों के आसपास की रिकवरी है। अगर हम Nifty की बात करें तो करीब 150 अंक Nifty यहां पर सुधर गया है और अब 17,000 के स्तर के फिर से आसपास आ गया है। आ, हमने देखा था कि।
अब 16,850 के नीचे भी गया था, लेकिन वहाँ से रिकवरी बहुत शानदार है। तो पाँच दिन तक तो हमने बाजार को एक तरफा गिरते हुए देखा है। आज शुरुआत कमजोर हुई, लेकिन आज न सिर्फ स्टेबिलिटी के बल्कि रिकवरी वाले भी साइंस हमें बाजार में दिख रहे हैं। लोअर लेवल से बढ़िया रिकवरी हम कहेंगे। अगर कुछ पैक्स को छोड़ दें, अगर हम बैंकिंग कुछ दिग्गज नाम, बड़े नामों को छोड़ दें, मेटल को अगर अलग कर दें, तो आज हम देख रहे हैं कि बाजार में कुछ कुछ सेलेक्टिव रिकवरी हमें देखने को जरूर मिल रही है। इस वक्त Nifty के 32 शेयर हरे निशान में हैं, 18 शेयर लाल निशान में हैं और अब pharma, FMCG, financial, auto, banks, यहां से हम रिकवरी जरूर देख रहे हैं। और बैंकिंग, बैंक Nifty सपाट जरूर है लेकिन रिकवर अच्छा किया है और अब 12 में से 6 शेयर मजबूती के साथ ट्रेड कर रहे हैं आज के बाजार में। चलिए अगले दर्शक को जोड़ेंगे, हमारे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन पर उत्तर प्रदेश से अजय। अजय जी नमस्कार, पूछिए सर क्या जाना है आपको?
नमस्कार।
जी सर बताइए।
आ, मैं जी एम एम फॉडलर के शेयर के बारे में जानना चाहता हूँ। I have got fifty share at the rate of one five six zero.
ठीक है, 1560 रुपए के भाव पर आपके पास है 50 शेयर। आपकी खरीद क्या हाल फिलहाल एक दो महीने पहले की है क्या सर?
जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
ठीक है, हाल फिलहाल की खरीद है और हम देख रहे हैं कि अगर इस साल की अगर हम देखेंगे तो तकरीबन छः साढ़े छः परसेंट अपने ऊपरी भाव से ये शेयर डाउन है जीएमएम फॉडलर का। आपसे राय जानना चाहेंगे अविनाश जी इस पर। पौने पंद्रह सौ रुपये के आसपास का भाव है, इनके भाव से तकरीबन अस्सी रुपये के आसपास ये शेयर नीचे है। हालांकि चूंकि ये मल्टीनेशनल है और जितनी भी एमएनसीज कंपनीज हैं हम देखते हैं कि ज़्यादातर थोड़े से रिच वैल्यूएशन पर भी ट्रेड करती हैं, इसकी स्थिति भी यही है। ग्रोथ को लेकर आपको कितनी संभावनाएं दिख रही हैं और क्या इनके भाव वापस आके इनको अच्छा मुनाफा होगा, कितना समय दें इसको?
देखिए अभिषेक, पहली बात तो इन्होंने बहुत अच्छी कंपनी बाय कर दी है। कंपनी बेसिकली फार्मा सेक्टर को ग्लास लाइन्ड रिएक्टर्स बनाती है, जो काफ़ी स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट होता है। कंपनी की ऑर्डर बुक भी अच्छी है और कंपनी की नॉट ओनली इंडिया की you know business में एंटिटी है, बट इनफैक्ट इन्होंने एक ओवरसीज सब्सिडरी भी खरीदी है जो ओवरसीज मार्केट्स को भी केटर करती है। तो मेरे ख्याल से जो बिजनेस मॉडल है इनका वो बहुत स्ट्रांग है, ऑर्डर बुक भी बहुत स्ट्रांग है और मुझे लग रहा है कि तीसरे तिमाही के नंबर्स भी जो आ गए थे वो काफ़ी अच्छे थे। इनफैक्ट मैनेजमेंट की कमेंट्री भी काफ़ी अच्छी थी और मुझे लग रहा है कि देखिए अगर नजरिया इनका कम से कम साल डेढ़ साल का है तो इस बिजनेस में you know जो इनका कॉम्पिटिटिव you know advantage है वो है कि बहुत लिमिटेड नंबर के सिलेक्टेड प्लेयर्स ही अवेलेबल है, uh, क्योंकि ये बिजनेस बहुत टेक्नोलॉजिकली इंटेंसिव है uh, और सभी लोगों के पास टेक्नोलॉजी नहीं है। तो मैं समझता हूं कि फार्मा सेक्टर में जिस प्रकार का you know इनके पास क्लाइंटल है, कैपेक्स प्रोग्राम्स कंपनीज ने अनाउंस किए, इसका फायदा कंपनी को जरूर मिलेगा। तो you know इनको डरना नहीं चाहिए। मेरे ख्याल से अगर ये चाहे तो थोड़ा सा और भी एवरेज कर सकते हैं। नजरिया कम से कम साल डेढ़ साल का रखिए। मुझे लग रहा है कि इस स्टॉक में थोड़ी लिक्विडिटी कम है, बट डेफिनेटली फंडामेंटल्स काफी स्ट्रांग है और इससे डेफिनेटली आने वाले साल डेढ़ साल में अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड बनेगा, तो कंटिन्यू टू होल्ड, यही राय रहेगी।
हम्म ओके, तो होल्ड करने की राय आपको इस स्टॉक में। अगला सवाल हमें फेसबुक के जरिए भेजा है मोहित जी ने। इनका सवाल है पीपीएल फार्मा यानी कि पिरामल फार्मा पर इनका सवाल है और इनकी खरीदारी काफ़ी ऊपरी लेवल पर नजर आ रही है। 200 शेयर्स 148 पर इन्होंने लिया हुआ था, काफ़ी पहले की खरीद है, स्टॉक लगातार टूट ही रहा है। वैसे तो पूरा फार्मा स्पेस ही इस वक्त अंडर परफॉर्म कर रहा है, उसमें पिरामल फार्मा जैसी कंपनियां तो बिल्कुल भी नहीं चल पा रही हैं। पंद्रह हजार के आसपास का नुकसान इनको इस स्टॉक में हो रहा है। नितिलेश, पिरामल फार्मा में क्या करें, क्या और डाउनसाइड देख रहे हैं आप?
जी सर, लास्ट भी हम लोगों ने इसके स्टॉक के बारे में डिस्कशन किया था तो मुझे लग रहा है कि ये कंटिन्यू होना चाहिए, लेकिन आप एक लास्ट होप की तरह इस स्टॉक को देख सकते हैं। मेरे हिसाब से एक बार इसको 65 का एक स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस मेंटेन करें। जब ये काउंटर थोड़ा सा 72 74 रुपीस के ऊपर सस्टेन होगा तो थोड़ा सा एक पुल बैक आपको देखने को मिल सकता है। और मुझे लग रहा है कि अगर ये 72 के ऊपर ट्रेड करना चालू कर देता है तो 85 से लेके 88 ये जोन के आसपास आपको जाते हुए लग सकता है। तो 65 का अभी के लिए स्टॉप लॉस रखें, क्योंकि वन वे फॉल आ रहा है तो थोड़ा सा एक डेड कैट बाउंस भी पेंडिंग है, जैसे आज Nifty के ऊपर देखने को मिला। एक चीज का हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा आपको कि कभी भी जब लोग सब लोग मंदी में है, आज हम लोगों ने सुबह जैसे ही सोलह आठ सौ पचासी लेवल दिखा स्क्रीन के ऊपर, पोजीशंस को सारी के सारी शॉर्ट पोजीशंस को कवर कर लिया, क्योंकि अब हर कोई बंदा सेलिंग में आना चाहता है और मेरे हिसाब से अभी मार्केट थोड़ा सा बाउंस करेगा। तो वैसे ही पिरामल फार्मा का हो सकता है सिक्सटी फाइव रुपीज का स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस रखा है, 72 के ऊपर अगर निकलेगा तो मोमेंटम फिर से 82 85 के आसपास आपको देखने को मिल सकता है।
ठीक है, पिरामल फार्मा पर नितिलेश का ये व्यू। और हमने देखा था कि लास्ट ईयर अक्टूबर में पिरामल एंटरप्राइजेस से इस कारोबार को अलग करके लिस्ट कराया गया था, लेकिन उसके बाद से लगातार इस शेयर में गिरावट है और लोग ये पूछ रहे हैं सवाल, सोशल मीडिया पर भी इसकी चर्चा है कि क्या इस शेयर से निकल जाने में ही भलाई है। तो ये व्यू नितिलेश का इस शेयर को लेकर। आगे बढ़ेंगे, बेंगलुरु से नरेंद्र हमारे साथ हैं। नरेंद्र नमस्कार, पूछिए क्या जानना है आपको?
नमस्ते सर, मैं बैंगलोर से बोल रहा हूँ। ये मुझे बंधन बैंक के बारे में पूछना था।
जी,
अ, मेरे पास वन हंड्रेड थर्टी फाइव शेयर्स हैं थ्री एटी सेवन की रेट पे, और टू थाउजेंड हाँ टू थाउजेंड नाइनटीन से होल्ड करता हूँ, थोड़ा थोड़ा एवरेज भी करता आया हूँ उसको, तो अभी एवरेज प्राइस थ्री एटी सेवन आ गई है।
बंधन बैंक, ठीक है, 2019 से आप होल्ड कर रहे हैं, आपके पेशेंस की दाद देनी पड़ेगी। और तीन सौ सत्तासी के भाव पर है, यानी कि आपके भाव से अगर देखें तो शेयर करीब करीब ये आधा हो गया है।
और ठीक है अविनाश जी, इस पर आप जरा राय दीजिए। हमने देखा था कि लास्ट ईयर थोड़ी रिकवरी की कोशिश दिखाई थी, दो सौ रुपए के भाव से ये चढ़ के ढाई सौ रुपए के आसपास गया था, लेकिन फिर से कहानी वही और अब ये दो सौ रुपए के आसपास का भाव है। और जिस तरह से बैंकिंग क्राइसिस चल रही है अविनाश जी पूरी दुनिया भर में, और तो सलाह यही दी जा रही है कि अब कहीं ना कहीं Portfolio चर्निंग बैंकिंग में भी करने के लोगों को ज़रूरत है और छोटे बैंकों से निकल के थोड़े से जो बड़े बैंक जो एसेट साइज में बड़े हैं उनकी तरफ शिफ्ट हो जाने में ये भलाई है। कस्टमर्स को ये सलाह दी जा रही है। क्या share bazar के निवेशकों के लिए यही सलाह अप्लाई होती है?
नहीं, बिल्कुल, देखिए आपने सही कहा कि बंधन बैंक का शेयर ने बहुत ही सिग्निफिकेंटली अंडर परफॉर्म किया है और निवेशक ने जो भाव पे शेयर लिया है, मेरे ख्याल से देखिए इस भाव को वापस आने के लिए काफी समय लगेगा। तो मेरे ख्याल से अगर इनका नजरिया you know even एक दो साल भी है तो भी आई थिंक इस प्राइस को आने के लिए थोड़ा एक चैलेंज रहेगा बंधन बैंक को, क्योंकि देखिए इनका बिजनेस मॉडल तो काफी अच्छा है, माइक्रो फाइनेंस में ये काफी बड़े प्लेयर है। अभी इन्होंने गृह फाइनेंस का you know लिया था तो वो भी मर्ज हो चुका है, बट कहीं ना कहीं मार्केट अभी भी थोड़ा सा इनके एसेट क्वालिटी को लेके थोड़ा सा चिंता प्रकट कर रही है। दूसरे बैंक्स को हम कंपेयर करें तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं वहां पे परफॉर्मेंस बंधन बैंक से काफी अच्छा है। तो मुझे लग रहा है कि देखिए फुल फ्लेज बैंक्स अच्छे वैल्यूएशंस पे मिल रहे हैं। अगर आप आ, सरकारी बैंक्स की बात करें तो कैनरा बैंक काफी अच्छे वैल्यूएशन पे चल रहा है। अगर प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक अच्छा चल रहा है। तो मेरे ख्याल से इनको इनसे बंधन बैंक से निकल जाना चाहिए। मुझे नहीं लगता कोई बड़ी अपसाइड इनको मिलेगी। इनको पेशेंस के लिए दाद देना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखिए मार्केट इमोशंस पे चलता नहीं है, मार्केट डेटा पे you know चलता है। तो मेरे ख्याल से अगर ये स्विच करते हैं तो इनको अच्छी खासी कमाई मिलेगी। तो अगर ये चाहे तो इवन आईडीएफसी फर्स्ट भी देख सकते हैं, जो करीबन पचपन रुपया छप्पन रुपया का रेट चल रहा है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि earnings visibility is much better than Bandhan bank. तो ये स्विच करेंगे तो मुझे लगता है कि जो भी लॉस इन्होंने किया है उसकी भरपाई अगले साल डेढ़ साल तक ये कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से ये स्विच होगा, बंधन बैंक से निकल जाइए और आइदर आईडीएफसी फर्स्ट या आप कैनरा बैंक या टिपिकली आईसीआईसीआई बैंक, ये विकल्प अवेलेबल है, यहाँ पे निवेश करें।
ओके, ठीक है, तो I D F C first bank जैसे Stocks पर भी आप नजर रख सकते हैं। ये राय आपको इस वक्त दे दी गई है। इस बीच देखिए आपकी स्क्रीन पर एक खबर आ रही है, विलियम सर मेगन को लेकर यहाँ पर खबर आ रही है। यहाँ पर कंपनी के जो सीएफओ हैं मदन लाल अग्रवाल, उन्होंने सीएफओ पद से इस्तीफा दे दिया है। खबर के बाद हम देख रहे हैं कि स्टॉक अब हरे निशान में आ चुका है, करीब आधा परसेंट ऊपर आ चुका है। सुबह से ही नेगेटिव कारोबार कर रहा था, लेकिन इस ये जो अपडेट आ रहा है उसके बाद हम देख रहे हैं कि स्टॉक आधा परसेंट ऊपर इस वक्त कारोबार कर रहा है। विलियमसन मेगन का स्टॉक। मदन लाल अग्रवाल ये सीएफओ पद पे थे और इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस तरह की यहाँ पर खबरें निकल कर आ रही हैं। तो चलिए ये एक अपडेट कंपनी की तरफ से यहाँ पर इस वक्त देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं और कुछ और भी सवालों को शामिल कर लेते हैं। यहाँ पर गुजरात से सुनील जी ने सवाल भेजा है, इमामी पेपर पर सवाल है इनका। 100 शेयर्स इन्होंने एक सौ पचानवे रुपए के भाव पर लिया हुआ है इमामी पेपर का और नुकसान हो रहा है स्टॉक में इनको। नितिलेश जी क्या सजेस्ट करेंगे, इमामी पेपर में नुकसान हो रहा है, कोई रिकवरी के साइन दिख रहे हैं, कोई बाउंस दिख रहा है आपको कि जिसके लिए बने रहे या फिर एग्जिट कर लें?
देखो स्टॉक का स्ट्रक्चर काफी वीक है, वीकली चार्ट्स के ऊपर भी मैं देख रहा हूँ इसमें तो एक जो लास्ट वीक का जो लो है वो एक एज अ स्टॉप लॉस की तरह आप ले सकते हो। 115 के सॉरी 117 119 के ऊपर अगर ये निकलता है तो थोड़ा सा एक बाउंस के लिए आप वेट कर सकते हो 130 के आसपास। 130 अगर होल्ड नहीं करता है तो आप पोजीशन से क्या कर लेना, एग्जिट कर लेना। अभी के लिए इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस जो होगा 107 का होगा, क्योंकि वीकली चार्ट कंटिन्यूअसली तीन दिन से वही जाके वो सपोर्ट ले रहा है।
हम्म बिल्कुल, तो ये रहा है इमामी पेपर पर लिक्विड काउंटर है, ज़्यादा कुछ एक्शन में नहीं है और काफ़ी सारे निवेशक फंस चुके हैं ऊपरी स्तरों पर एंट्री लेने से। तो फिलहाल आगे के लिए भी यहाँ पर कोई बहुत बड़ा उछाल की उम्मीद नहीं है, फिर भी कोई बाउंस मिलता है आपको तो निकलने की कोशिश कीजिए इमामी पेपर से। ये रहा है आपको इस स्टॉक पर।
ये रिकवरी की कोशिश सत्रह हजार के ऊपर आ गया है Nifty. अगर हम बात करें Nifty बैंक की तो वहां पर भी अच्छी रिकवरी है, इस वक्त पचहत्तर अंक ऊपर दिखेगा और Sensex में तो निचले स्तर से तकरीबन साढ़े छह सौ अंकों के आसपास की जबरदस्त रिकवरी हम इस वक्त देख रहे हैं। मेटल से मूड खराब है, हिंडाल्को, टाटा स्टील, JSW स्टील ये शेयर तीन से चार, साढ़े चार परसेंट तक गिरे हुए हैं, लेकिन बाकी हम देख रहे हैं कि फार्मा में, ऑटो में और कंजम्पशन वाले स्पेस में बढ़िया रिकवरी आज हमें देखने को मिल रही है। ओएमसी Stocks भी चल रहे हैं आज क्रूड के सस्ता होने के चलते। कच्चे तेल का भाव है पचहत्तर डॉलर के नीचे फिसल गया था। आ, लेकिन चूंकि कमोडिटी की बात हो रही है तो एक बार ले लेते हैं कि आज कमोडिटी के एबीसीडी में क्या खास। दिशमोहन हमारे हमारे साथ।
चलिए तो कमोडिटी की एबीसीडी की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आज इसलिए इथेनॉल की बात करने वाले हैं क्योंकि क्रूड कीमतों में जिस तरह से गिरावट आई है तो एक बार फिर से फोकस कम होता जा रहा है इथेनॉल पे। अब लग रहा है शुगर के दाम गिर रहे हैं, क्रूड के दाम गिर रहे हैं, तो लग रहा है कि क्या अब ब्लेंडिंग पर फोकस ग्लोबल होगा। हालांकि इंडिया में जरूर इसका फोकस बढ़ता जा रहा है, लेकिन दाम क्या इतने वाजिब है। अब मौजूदा दाम देखें तो जो जो शुगर केन के जूस से जो इथेनॉल बनाए जाते हैं उसके भाव करीब करीब साढ़े पैंसठ रुपए प्रति लीटर के आसपास है। बाकी मोलेसेस से बी और सी ग्रेड के जो भी हेवी मोलेसेस होते हैं उनके दाम पचास रुपए प्रति लीटर के आसपास के हैं। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि एथेनॉल का इस्तेमाल होता है, क्योंकि एबीसीडी में जानना जरूरी है कि एथेनॉल का कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। सबसे पहले इस्तेमाल पेट्रोल के साथ इसको ब्लेंडिंग के तौर पर किया जाता है और मोटर इंजन में जितने भी पेट्रोल यूज होते हैं आप अपनी मात्रा से, कई सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे हंड्रेड परसेंट भी एथेनॉल से ही गाड़ियाँ चलाई जाती है, जिसमें ब्राजील सबसे आगे है। इसके अलावा शराब के लिए, लिकर के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, कई सारे मेडिसिन वैल्यू है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, ईथर के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, कई सारे फ्रैगरेंस, फ्रूट्स फ्रैगरेंस बनाने के लिए भी इथेनॉल का इस्तेमाल किया जाता है। तो बहुत सारी इंडस्ट्रियल इस्तेमाल इथेनॉल का है, लेकिन फोकस अब सबसे ज़्यादा है कि फ्यूल पर फोकस है कि फ्यूल में कैसे इसकी ब्लेंडिंग की जाए, भारत में ही फोकस है। और कई सारे ऐसे शहर भी है जहाँ पर ई ट्वेंटी नाम से ये, जिसमें बीस परसेंट इथेनॉल है और एट्टी परसेंट पेट्रोल के नाम से यहाँ पर वो फ्यूल बेचा भी जा रहा है। अब बनता कैसे, शर्करा वाली फसलों से बनाया जाता है और यहाँ पर हम ज़्यादातर अपने यहाँ जो एथेनॉल बनता है वो शुगर केन के जूस से ही बनाया जाता है। इसके इस्तेमाल का फ़ायदा ये है कि 35 परसेंट तक कार्बन मोनोऑक्साइड का जो उत्सर्जन है वो कम हो जाता है, तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। ऑक्सीजन का लेवल भी एथेनॉल में 35 परसेंट तक होता है, तो इसलिए भी जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है इसलिए फोकस बढ़ा है। लेकिन क्या दाम अभी सपोर्टिव कर रहा है, इसलिए इस फैक्टर को समझना ज़रूरी है, इसलिए एथेनॉल का टॉपिक आज मैं लेकर आया था।
ठीक है, तो एथेनॉल का इस्तेमाल और इसका फायदा किस तरीके से कैसा किया जाए, कैसे बनता है एथेनॉल, इसके इसके बारे में यहाँ पर विश्व मोहन आपको जानकारी दे रहे थे। आ, लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सवाल जवाब का सिलसिला वापस से शुरू करते हैं। और हमें फेसबुक पर नोएडा से विक्रांत वर्मा जी ने सवाल भेजा है। दो सवाल हैं इनके। पहला तो आईआरएफसी पर ले लेते हैं। 2000 शेयर्स इन्होंने 33 के भाव पर लिया हुआ है और आईआरएफसी में हमने देखा कि रेलवे Stocks में काफ़ी कुछ डेवलपमेंट हो रहा है, ऑर्डर मिलने की भी खबर आ रही थी, लेकिन आईआरएफसी इसमें इस बीच नहीं चला और इनको भी नुकसान हो रहा है इस वक्त, और क्वांटिटी भी ज़्यादा ले रखी थी इसलिए नुकसान भी थोड़ा बढ़ गया है इस स्टॉक में। मिथिलेश, क्या सजेस्ट करेंगे आईआरएफसी में और कितने लेवल तक यहाँ पर गिरावट देखने को मिल सकती है, और कुछ स्टॉप लॉस भी सुझाएंगे इन्हें?
जी जरूर, मैं एक स्टॉप लॉस सजाऊंगा। ट्वेंटी फाइव रुपीज का एक स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस मेंटेन करें, क्योंकि एक वीकली चार्ट के ऊपर ब्रेकआउट देने के बाद उसी एरिया को अभी क्या कर रहा है, रिस्पेक्ट कर रहा है। ये अगर समझो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फिफ्टी ये लेवल को क्रॉस करता है तो थोड़ा सा उछाल आपको देखने को मिल सकता है। एक बार फिर ट्वेंटी नाइन फिफ्टी या फिर थर्टी का लेवल दिखता है तो एक बार फिर से रिव्यू करना चाहिए, आपको कंटिन्यू करना है या फिर नहीं। लेकिन नीचे में एक चीज का ध्यान रखना, ट्वेंटी फाइव रुपीज एक लक्ष्मण रेखा की तरह देखो, ऐसे ब्रेक होने के बाद सीधा ये स्टॉक नीचे जा सकता है, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज के स्टॉप लॉस के साथ आप पोजीशंस को होल्ड कर सकते हो। अभी यहाँ पे एग्जिट का मैं राय नहीं दूंगा, ट्वेंटी सेवन पॉइंट फिफ्टी एक ब्रेक कर देता है तो थोड़ा सा और उछाल आपको देखने को मिल सकता है।
हम्म ठीक है, ये राय आईआरएफसी पर स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करने की राय। स्टॉक में और वीकनेस थोड़ी दिखाई दे रही है, आ, लेकिन स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करिए सेफ साइड। इंडियन ओवरसीज पर भी इनका सवाल है और यहाँ पर भी नुकसान इनको काफ़ी हो चुका है। दो हज़ार के ऊपर के शेयर्स इन्होंने स्टॉक में लिए हुए हैं, 29 के पास स्टॉक इनकी खरीदारी के पास ही कारोबार कर रहा है, लेकिन हम इस बीच देख रहे हैं कि बैंकों की काफ़ी ज़्यादा पिटाई हुई है, छोटे मझौले सभी बैंक यहाँ पर वीकनेस देखने को मिली है। बट नितिलेश अभी काफ़ी टूट चुके हैं ये स्टॉक, अब जो रिकवरी आ रही है धीरे धीरे बैंकिंग स्टॉक्स चलना शुरू हो रहे हैं, ये छोटे मझौले बैंकों में क्या व्यू बन रहा है आपका और आईओबी में क्या सलाह देंगे?
देखो, इसमें एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है चौबीस रुपए पचास पैसे से लेके पच्चीस रुपए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि मार्केट का जो अभी का फॉल है एक डेड कैट बाउंस की तरह एक उछाल मिलेगा, लेकिन उछाल में आपको एग्जिट करना है और फ्रेश शॉर्ट के मौके देखने पड़ेंगे। तो अभी के लिए स्टॉक में थोड़ा सा बने रह सकते हैं, बाईस रुपए का स्टॉप लॉस रखे, चौबीस रुपए पचास पैसे या फिर पच्चीस रुपए के आसपास अगर आता है ऊपर में तो एक बार थोड़ा क्वांटिटी को कम कर ले या फिर स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करके ट्वेंटी फोर रुपीज के आसपास लेके आ सकते।
ठीक है, आईओबी को लेकर ये व्यू, बैंक पर एक व्यू चाहेंगे आपसे अविनाश जी। इंडसइंड बैंक आज भी देखिए दो परसेंट कमजोर है, आज आप गिरकर हजार रुपए के स्तर तक आ गया था, थोड़ा सा संभलने की कोशिश कर रहा है लोअर लेवल से, लेकिन अभी भी इसमें कमजोरी है। इंडसइंड बैंक का आपको इस भाव पर कैसा लग रहा है और किसी को अगर लेने का मन हो Portfolio में अगर रखने के लिहाज से, क्या सही बैंक है या अभी इस भाव पर ये?
आ, बिल्कुल अभिषेक, देखिए मुझे लग रहा है कि जिस प्रकार का परफॉर्मेंस बैंक ने Q3 में दिया था, जिस प्रकार की मैनेजमेंट कमेंट्री you know company के मैनेजमेंट ने बताई थी, इससे तो यही लगता है कि चौथा क्वार्टर भी काफी स्ट्रांग आएगा। uh, मेरे ख्याल से देखिए बैंकिंग में एक सेंटिमेंट नेगेटिव है अभी भी, you know काफी लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ज़्यादा यूएस में बैंक्रप्सी बैंक्स में होगी तो इसका असर इंडियन बैंक्स के भी होगा। बट मुझे लग रहा है कि देखिए इंडियन बैंकिंग सिस्टम काफ़ी वेल पोजिशनड है। इनफैक्ट बैलेंस शीट जो पिछले 10 साल में खराब हुई थी ये काफ़ी you know अभी इम्प्रूव हो चुकी है। और प्राइवेट सेक्टर में हमने देखा है कि इंडसइंड बैंक के पास अच्छा खासा कासा भी है, you know loan book growth भी अच्छा है, ये काफ़ी वेल डाइवर्सिफाइड है। इनफैक्ट कमर्शियल व्हीकल का काफ़ी significant amount of Ashok Leyland का फाइनेंसिंग भी ये करते हैं। तो मेरे ख्याल से देखिए रिटेल और कॉर्पोरेट का लोन बुक भी काफ़ी अच्छा मिक्स है। तो किसी को अगर लंबी अवधि के लिए खरीदना है तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोई डाउट नहीं कि नंबर्स अच्छे आएंगे। सेंटिमेंट थोड़ा वीक है तो हो सकता है कि स्टॉक थोड़ा सा रेंज में रहे, बट अगर आपको फंडामेंटल व्यू लेके थोड़ा सा मीडियम टू लॉन्ग टर्म निवेश करना है तो ये अच्छी प्राइस है जहां पे आप एंट्री कर सकते हो। नजरिया कम से कम 12-18 महीने का रखिए।
ओके, ठीक है, तो ये राय आपको इस कंपनी में दे दी गई है। चलिए इस बीच कुछ और भी दर्शक का सवाल आया है। हमें जयपुर से कृष्ण जी ने सवाल भेजा है और इनका सवाल है ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक पर 50 शेयर्स सात सौ रुपए पर इन्होंने लिया हुआ है और ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक भी हमने देखा था कि काफ़ी तेज़ी इस स्टॉक में आई थी और रिलायंस के साथ करार भी किया था, कुछ हाइड्रोजन बसेस भी लॉन्च करने की खबरें निकल कर आ रही थी, एक तेज़ी आई थी, लेकिन उसके बाद ऊपरी स्तरों से लगातार स्टॉक टूट ही रहा है, कुछ दबाव आया है यहाँ पर और इन्होंने शायद उस तेज़ी में ही स्टॉक में एंट्री भी ले ली है। अविनाश जी, आप ही सजेस्ट करिए कंपनी कैसी लग रही है आपको आगे के लिए? प्लान्स तो काफ़ी अच्छे हैं, बट अभी ये जो गिरावट आ रही है क्या उससे कुछ चिंता करनी चाहिए या फिर स्टॉक में जिन्होंने एंट्री ली होगी उसमें बने रहे ओलेक्ट्रा में?
देखिए, मुझे लग रहा है कि इस निवेशक ने अभी रिसेंटली ये शेयर खरीदा है क्योंकि रिसेंटली कंपनी को बहुत बड़ा ऑर्डर इलेक्ट्रिक व्हीकल बसेस का मिला था, तो उसके कारण स्टॉक में बहुत छोटे समय में अच्छी तेजी आपको देखने को मिली। मैं समझता हूं कि देखिए कंपनी का फ्यूचर काफ़ी स्ट्रांग है क्योंकि जिस प्रकार के ऑर्डर्स अभी you know state undertakings announce कर रहे हैं, इसमें काफ़ी बड़ा शेयर ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक्नोलॉजी को मिल रहा है और रिलायंस के साथ भी इनका करार है हाइड्रोजन के बसेस के लिए, तो डेफिनेटली आगे का रोड मैप अच्छा लग रहा है। बट डेफिनेटली अभी जो शेयर गिरा है वो ज़्यादातर प्रॉफिट बुकिंग के कारण गिरा है। मुझे लग रहा है कि देखिए अगर नजरिया डेढ़ दो साल का है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ये निवेशित रह सकते हैं, अच्छा खासा पैसा और रिस्क रिवॉर्ड बनेगा। But only thing is time frame थोड़ा लंबा रखिए क्योंकि Short Term में ये प्रॉफिट बुकिंग का जो इस इशू है वो चलता रहेगा। अगर आपका डेढ़ दो साल का टाइम फ्रेम है तो ही आपको अच्छी रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे मिलेगी।
ठीक है, ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक को लेकर ये व्यू अविनाश जी का एक अच्छी तेजी हमने शेयर में हाल फिलहाल भी बनते हुए देखी और तमाम इलेक्ट्रिक बसेस के ऑर्डर्स भी मिले हैं कंपनी को। लेकिन एक बार बीएसई को देखते हैं और बीएसई में Sensex की तस्वीर देखते हैं क्या कहती है। रिकवरी बहुत अच्छी है, 240 अंक ऊपर है आज Sensex और सत्तावन हजार एक सौ पचास के आसपास से आप देखिए करीब करीब 600 अंकों के आसपास की रिकवरी अभी Sensex में हो चुकी है, डे हाई पर ट्रेड कर रहा है। अगर हम 30 शेयरों की बात करें तो सिर्फ इस वक्त 6 शेयर हैं जो लाल निशान में कारोबार कर रहे हैं। टाटा स्टील, इंडसइंड बैंक, L N T, Infosys, Bharti Airtel और टेकिम। बाकी आज पूरी तरह से दबदबा है कंजम्पशन वाले शेयरों की। Titan, नेस्ले, हिंदुस्तान यूनिलीवर, अब ये तमाम शेयर आज मजबूती के साथ ट्रेड करें। एशियन पेंट्स में भी डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी है, तो कल की तेजी के बाद आज फिर से इसमें हम एक्शन बनते हुए देख रहे हैं।
लेकिन लोअर लेवल से बढ़िया रिकवरी आई है आज रिलायंस में और इसने भी बाजार को ऊपर खींचने में मदद किया है। बाईस सौ रुपए के आसपास तक फिसला शेयर ये लगातार पाँच दिन गिरकर, लेकिन आज देखिए अब बाईस सौ दो रुपए के स्तर से अब ये शेयर है बाईस सौ पचास रुपए के आसपास फिर से। जो इस पर रिपोर्ट थी जेपी मॉर्गन की, टारगेट पचास साठ रुपए रिड्यूस जरूर किया है, लेकिन ओवरवेट की जो रेटिंग है अभी भी वो कायम है और बाईस तेईस वाली रेंज को काफी अच्छे सपोर्ट के तौर पर देखा जा रहा था रिलायंस के लिए। अविनाश जी, आपको क्या लगता है कि हालाँकि कई सारे कंसर्न्स हैं रिटेल में जिस तरह से एक्सपेंड कर रहे हैं, टेलीकॉम में कहीं ना कहीं एक टैरिफ वॉर, या हम ये कह लें कि एआरपीयू में जो तेज बढ़त की जो उम्मीद लगाई जा रही थी शायद वो हाल फिलहाल न हो। आपको लगता है कि रिलायंस के लिए यहां से ट्रिगर हैं ऊपर जाने के लिए?
देखिए अभिषेक, मुझे लग रहा है कि 2200 का लेवल के बाद एक अच्छा बाउंस आपको रिलायंस में देखने को मिला है। आ, मेरे ख्याल से देखिए Short Term में कोई बड़ा ट्रिगर दिखता नहीं है। टेलीकॉम बिजनेस में भी हमको लग रहा है कि पूरी तरह से अभी 5G रोल आउट नहीं हुआ है। एक बार पूरी तरह से पैन इंडिया 5G रोल आउट होता है तो डेफिनेटली आरपूस बढ़ने के लिए एक स्कोप काफी अच्छा रहेगा। और मेरे ख्याल से देखिए अभी इंडस्ट्री में प्राइसिंग पावर वापस आ गई है, मुश्किल से दो प्लेयर्स बचे हैं, तीसरा प्लेयर तो काफी खराब कंडीशन में है। रही बात रिटेल के लिए, तो रिटेल पोस्ट कोविड के बाद काफी अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है। हालांकि इन्फ्लेशन का झटका तो इनको लगा है, बट मेरे ख्याल से फिर भी ये बड़े प्लेयर है। आ, मेरे ख्याल से इनके पास सस्टेनेबिलिटी के लिए काफी कैश कुशन है। और ऑयल एंड गैस के बिजनेस में जैसे अभी क्रूड के प्राइसेस कम हो गए हैं तो इनके भी ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन्स इंप्रूव होने की काफी अच्छी पॉसिबिलिटी। तो मुझे लग रहा है कि देखिए इन्वेस्टर्स को थोड़ा सा लंबा सोचना चाहिए। अगर नजरिया Short Term है तो हो सकता है कि स्टॉक थोड़ा सा लैकलस्टर रहे, बट अगर आपका you know कम से कम 12-15 महीने का व्यू है तो मुझे लग रहा है कि इस लेवल से डेफिनेटली एक अच्छा री रेटिंग और अच्छा बाउंस आपको मिलेगा। But you need to be invested in Reliance for a slightly longer time frame, तभी आपको पैसा मिलेगा। ट्रिगर्स तो बहुत है, जियो का you know public issue अगले साल डेढ़ साल में आने की अपेक्षा है, रिटेल बिजनेस को भी अनलॉक करने की बातें हुई है, तो ये कभी ना कभी होगा। और मुझे लग रहा है कि इन्वेस्टर्स को अच्छा खासा पैसा बनेगा इसमें, प्रोवाइडेड वो थोड़ा लंबा सोचे, लंबा इसमें इन्वेस्ट करे।
हम्म ठीक है, तो ये है व्यू रिलायंस पर और राइट सेट ये जो स्टॉक है थोड़ा करेक्ट ज़रूर हुआ है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए आप किसी भी लेवल पर यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं और बने रहिए स्टॉक में। इस गिरावट में भी काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पर इस वक्त रिलायंस मिल रहा है। लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कच्चे तेल की, और यहाँ हम देख रहे हैं कि लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। दिसंबर 2021 के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि ब्रेंट ने 75 डॉलर का भी जो लेवल है वो तोड़ दिया है। अब इससे किन किन कंपनियों को फायदा होगा, किन्हें नुकसान हो सकता है, इस पर पूरी डिटेल रिसर्च लेकर हमारे साथ सौमित मौजूद हैं। सौमित बताइए।
अगर आप ब्रेंट क्रूड की बात करें तो आप अपने रीसेंट पीक से अगर आप देखेंगे तो 86 डॉलर के आसपास था, अब वो 75 के नीचे गिर चुका है, करीब तेरह परसेंट का फॉल देखने को मिला। और जो लेटेस्ट रीजंस है फॉल के, वो तो पहला ये है कि यूएस में जो बैंक के क्राइसिस देखने को मिले हैं उसके कारण एक फाइनेंशियल क्राइसिस होने की एक्सपेक्टेशंस और कंसर्न्स है, जिसके वजह से फ्यूल के डिमांड थोड़ी कम हो सकती है। ये एक पहला रीज़न है। और दूसरा रीज़न ये है कि जो OECD का इन्वेंट्री है वो अपने फाइव ईयर हाई पे चल रहा है, तो हायर इन्वेंट्री और काइंड ऑफ रिसेशन फियर्स के कारण हमें फ्यूल प्राइसेस पे दबाव देखने को मिला है। अब इसका एक clear beneficiary India as a country होता है, क्योंकि इंडिया करीब 85 percent of its crude requirement जो है वो इम्पोर्ट करता है। और 10 डॉलर से अगर भाव गिर जाते हैं क्रूड के तो इंडिया का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो करीब 14 टू 15 बिलियन यूएस डॉलर से कम हो सकता है, जो कि करीब 0.4 परसेंट है जीडीपी का। उसी के साथ क्रूड कम होने 10 डॉलर से अगर गिर जाता है तो रिटेल इन्फ्लेशन जो है वो करीब 50 टू 60 बेसिस पॉइंट से कम हो सकता है और होलसेल इन्फ्लेशन करीब 125 टू 135 बेसिस पॉइंट से कम हो सकता है। अब अगर कंपनीज़ की अगर हम बात करें तो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जैसे कि इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, बीपीसीएल, एचपीसीएल, इनके लिए एक मिक्स्ड फाइनेंशियल इम्पैक्ट है क्रूड कम होने का। पॉजिटिव साइड पे अगर हम देखें तो क्रूड कम होने से जो मार्केटिंग मार्जिन है पेट्रोल और डीजल बीच के जो कमाती है वो इसमें एक पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने मिलता है। करीब एक डॉलर से अगर क्रूड कम होता है तो जो पेट्रोल और डीजल का जो मार्जिन है वो करीब 40 पैसे प्रति लीटर से बढ़ जाता है। बट नेगेटिव साइड पर अगर हम देखें तो oil marketing companies inventory maintain करते हैं और अगर शार्प फॉल देखने को मिलता है क्रूड ऑयल प्राइसेस में तो इन्वेंट्री लॉसेज भी होते हैं ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को। ऑयल एक्सप्लोरर्स जैसे कि O N G C, oil India, H O E C, Vedanta, इनके लिए नेगेटिव है क्रूड प्राइस फॉल, क्योंकि क्रूड उनका मेन प्रोडक्ट है और अगर क्रूड के प्राइसेस गिर जाते हैं तो इसका मतलब उनका रियलाइजेशंस कम हो जाता है। उसी के साथ विंडफॉल टैक्स होने के कारण रियलाइजेशंस पे और भी दबाव बन सकता है ऑयल एक्सप्लोरर्स के लिए। उसके अलावा और काफ़ी सारे सेक्टर्स हैं जैसे कि पेंट कंपनी सबसे पहले उनके जो raw material cost, raw material है करीब 40 percent of the raw material basket जो है उनके प्राइसेस क्रूड से रिलेटेड है। तो अगर क्रूड के प्राइसेस गिरते हैं तो उनके रॉ मटेरियल के प्राइसेस भी कम होते हैं, जिनके वजह से मार्जिन बढ़ सकता है। सिमिलरली एयरलाइन कंपनीज का भी forty to fifty percent of the cost crude related है। टायर कंपनीज की अगर हम बात करें तो सिंथेटिक रबर, कार्बन ब्लैक और कुछ केमिकल्स, ये सारे जो मेन रॉ मटेरियल्स है ये क्रूड रिलेटेड है और ये रॉ मटेरियल बास्केट का करीब 40 परसेंट हिस्सा होता है। सीमेंट कंपनीज की अगर हम बात करें तो उनके लिए 40 to 50 percent of the total cost इधर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्रूड रिलेटेड होता है और क्रूड के प्राइसेस अगर गिरते हैं तो सीमेंट कंपनीज की कॉस्ट भी कम हो जाती है। स्पेशलिटी केमिकल की अगर हम बात करें तो उसमें काफ़ी सारे कंपनीज हैं जिनके मेजर रॉ मटेरियल क्रूड है या तो क्रूड रिलेटेड प्रोडक्ट्स है, जैसे कि Balaji Amines, Alkyl Amines, Camlin Fine, Clean Science, Rossari Biotech, Nosel, Deepak Nitrite, Atul, Vinati Organics और मेघमानी ऑर्गेनिक्स। ये सारी कंपनीज के जो मेजर रॉ मटेरियल्स है वो इधर क्रूड है या क्रूड रिलेटेड प्रोडक्ट्स है और अगर प्राइसेस कम होते हैं तो ऑब्वियसली इनकी भी एबिटा में ग्रोथ देखने को मिल सकता है और मार्जिन बेनिफिट देखने को मिल सकता है।
भैया सौम्य, तो ये तमाम जो कंपनियाँ हैं क्रूड में जो नरमी आई है आ, उसके चलते इनको फायदा होता हुआ दिखेगा। हालाँकि क्रूड के गिरने के पीछे कुछ फंडामेंटल रीजंस भी हैं, जिस तरह से ग्लोबल मंदी की आशंका जताई जा रही है कि डिमांड में स्लो डाउन आएगा इंडस्ट्रीज की तरफ से, उसके चलते मांग घटने से हम प्रेशर देख रहे हैं। लेकिन निश्चित तौर पर जो कंपनियाँ आप कंज्यूम करती हैं क्रूड को, कंज्यूमर हैं कहीं ना कहीं अलग अलग फॉर्म्स में, उनके लिए राहत की खबर ज़रूर है। आपसे एक व्यू चाहेंगे, अगले दर्शक के बाद उसके पास जाएँगे अविनाश जी। अगर हम अलग अलग सेक्टर्स की बात करें तो हम देख रहे हैं कि देखिए पेंट्स को फायदा हो रहा है जाहिर तौर पर, और कल हमने एशियन पेंट्स को तेजी होते हुए देखा, बाकी पेंट कंपनियाँ भी चल रही थी, आज भी एशियन पेंट्स में अच्छी तेजी है। कंसाई नेरोलैक कल भी कमजोर था, आज भी ये शेयर कमजोर है, पता नहीं क्या रीजन है। लेकिन और दो तीन Stocks को नाम आप लेना चाहेंगे जहाँ पर एक बढ़िया फायदा होगा, क्योंकि 85 डॉलर से लेकर 75 तक हमने एक, एक तरफा फॉल देखी है क्रूड में।
अभिषेक, ये क्वेश्चन मेरे लिए है।
अविनाश जी आपके लिए क्वेश्चन ये।
हाँ, तो देखिए क्रूड गिरता है तो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी तो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज रहेगी, जहाँ पे आपने आज अच्छा बाउंस देखा है। दूसरा सेक्टर पेंट रहेगा, उसके बाद कार्बन ब्लैक रहेगा। कार्बन ब्लैक में भी क्रूड का काफी बड़ा योगदान होता है। उसके बाद लुब्रिकेंट कंपनियाँ हैं, लुब्रिकेंट कंपनीज में भी जो बेस ऑयल बनता है वो क्रूड ऑयल का डेरिवेटिव होता है, तो कैस्ट्रॉल, गल्फ ऑयल, उसके बाद you know Savita oil जैसी कंपनीज है, उनको भी काफी बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि क्रूड का भाव, भाव अगर गिरता है तो उनका रॉ मटेरियल का कॉस्ट कम हो जाता है। दूसरे जो स्पेशलिटी केमिकल कंपनियाँ हैं वहाँ पे भी हमको लग रहा है कि अच्छी खासी you know reduction आने की उम्मीद है, जैसे कि मनाली पेट्रो केमिकल्स है जो बेसिकली इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट बनाते हैं। दूसरी मुझे लग रहा है कि जो FMCG कंपनीज है वहाँ पे भी थोड़ा बहुत क्रूड का you know consumption होता है, जैसे कि Bajaj you know you know consumer care है जो आलमंड ऑयल बनाता है, वहाँ पे भी वो बेनिफिट करता है।
जी।
तो कहीं ना कहीं देखिए ये सस्टेनेबल होना चाहिए, ये सबसे बड़ी बात है।
दो तीन शेयर आप अविनाश जी अगर किसी को अगर पिक एंड चूज करना हो इसमें से जो आपके रडार पर हैं, जहाँ आपको आपको लगता है कि ज्यादा फायदा हो सकता है, वो शेयर आप बताना चाहेंगे?
देखिए मुझे लग रहा है कि लुब्रिकेंट्स में गल्फ ऑयल एक अच्छा विकल्प है।
जी
दूसरा मुझे लग रहा है कि Asian Paints you know paint sector में एक दिग्गज प्लेयर है, तो ये दो शेयर्स में मुझे लग रहा है कि इवन करंट लेवल पे कोई खरीदना चाहे तो अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड आएगा, क्योंकि इनके लिए क्रूड का कंजम्पशन काफी बड़ा है।
ठीक है, ठीक है, परफेक्ट। तो ये दो शेयर खरीदने के लिए आपके लिए गल्फ ऑयल और एशियन पेंट्स का शेयर बोला अविनाश जी ने। आगे बढ़ेंगे, अगले दर्शक हमारे साथ हैं फोन लाइन पर सुनील। सुनील नमस्कार, आपके पास कौन सा शेयर है?
नमस्कार सर।
जी
सर मेरे पास मैजागॉन डॉक शिप बिल्डर्स के 794 के भाव से 100 शेयर्स हैं।
मझगांव डॉक के करीब आठ सौ रुपए के भाव पर आपके पास शेयर हैं, सौ की संख्या है। ठीक है अविनाश जी, आपसे इसका जवाब लेंगे। मझगांव डॉक हमने देखा था लास्ट ईयर का ये सुपरस्टार शेयर है, ढाई सौ रुपए से इसकी तेजी की शुरुआत हुई, नौ सौ रुपए के ऊपर निकल गया था शेयर ये। और दरअसल लास्ट ईयर डिफेंस को लेके खबरें बहुत सारी आई, कंपनी स्पेसिफिक भी खबरें आई, और इस कंपनी में हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे करके एफ I eyes ने यानी कि विदेशी निवेशकों ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई थी, लेकिन ऊपरी स्तरों से अब ये नीचे आ गया है। अविनाश जी, क्या इसको आप मौके के तौर पर देख रहे हैं क्या, क्योंकि वैल्यूएशन हम अभी भी सस्ते देख रहे हैं शेयर के?
नहीं, मुझे लग रहा है कि देखिए अभिषेक, जो इन्वेस्टर ने ये खरीदा है, अगेन वही मिस्टेक जो नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर्स करते हैं, थोड़ा सा ऊपरी लेवल पे इन्होंने खरीदा है, क्योंकि कंपनी तो इन्होंने बहुत अच्छी सेलेक्ट की है। Uh, मेरे ख्याल से अगर uh, इनको पैसा बनाना है तो मेरे ख्याल से कम से कम 12-15 मंथ्स का टाइम फ्रेम लेके यहाँ पे होल्ड करें, क्योंकि देखिए डिफेंस स्पेस में अभी भी जो ट्रैक्शन है, अभी भी जो गवर्नमेंट का फोकस है वो बरकरार है। काफ़ी बड़े you know announcements आत्मनिर्भर भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने किए हैं। तो डिफेंस सेक्टर में मझगांव डॉक में सबसे बड़ी बात है कि इनके पास चार साढ़े चार हज़ार करोड़ की ऑर्डर बुक है। ये कंट्री के सबसे लीडिंग शिप मैन्युफैक्चरर्स है, डिफेंस के शिप्स बनाते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर इनका नजरिया Short Term है तो मैं नहीं समझता हूँ कोई बड़ा अपसाइड आएगा। बट हाँ, अगर ये 12 to 15 months time frame hold कर सकते हैं तो थोड़ा सा एवरेज भी कर लीजिए, क्योंकि इनका बाइंग प्राइस थोड़ा सा और कम हो जाएगा और कंपनी अच्छी है, बिजनेस अच्छा है, तो टाइम फ्रेम थोड़ा लंबा रखेंगे तो मुझे लग रहा है कि रिस्क रिवॉर्ड डेफिनेटली इनको मिलेगा। बट you know थोड़ा सा पेशेंस और थोड़ा सा you know time frame लंबा रखना जरूरी रहेगा।
हम्म ठीक है, तो ये राय मझगांव डॉक पर आपको दे दी गई है। चलिए मुंबई से सवाल आया है हमें संजय जी का। संजय जी इनफैक्ट फोन लाइन के जरिए भी हमारे साथ जुड़े हैं। संजय जी नमस्कार, क्या सवाल है आपका, पूछिए।
हाँ, हेलो हेलो सर, मेरे पास राजरतन के सात सौ बयासी पॉइंट फिफ्टी एट के भाव से पचास शेयर मैंने लेके रखे थे, तो उसमें बने रहना चाहिए कि निकल जाना चाहिए? और अगर और भी मुझे ऐड करना है तो क्या मैं ले सकता हूँ और ले सकता हूँ मैं इसमें?
ओके, हाँ, निचले स्तरों पर आपने एंट्री की क्योंकि हमने देखा कि बारह सौ के लेवल देखने के बाद स्टॉक में भारी गिरावट आई है और उसके बाद से स्टॉक नीचे ही जा रहा है। नितिश, क्या लग रहा है आपको, राजरतन ग्लोबल वायर में अभी बने रहना सही होगा? 782 पर लिया था और उसके भी नीचे आ चुका है अब ये शेयर। चार्ट्स पर क्या और करेक्शन देख रहे हैं आप?
देखो चार्ट्स का फॉर्मेशन अभी थोड़ा सा कंसोलिडेशन जोन में है, 740 के ऊपर थोड़ा सा एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है आपको, तो उछाल में आपको 760 से लेके सात सौ नब्बे ये लेवल दिखा सकता है। तो अभी के लिए स्टॉप लॉस के साथ बने रहे, 690 का स्टॉप लॉस होगा। 740 के ऊपर थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि ये तेजी देखने को मिल सकती है, तो 780 790 के आसपास आप एक बार फिर से रिव्यू कर देना।
ठीक है, 740 के स्तर पर इस पर नजर होगी, लेकिन 690 690 के स्टॉप लॉस के साथ राजरतन ग्लोबल वायर के शेयर में बने रहने की सलाह है नितिलेश की। चलिए इसी के साथ इस शो को यहां पर समाप्त करेंगे।